हलो माई डियर स्टुडेंट बेलकम बैक तु माई यूटूब चनल सुभास स्टेडी सेंटर दो हजार पचीस बोर्ड एक्जाम की तैयारी करने वाले जितने भी मेरे प्यारे बच्चे क अच्छा दस में हैं और आपने यदि ग्रह विज्ञान विसय को चुना है यदि आप ग्रह विज्ञान विसय के साथ पेपर देंगे दो हजार पचीस का तो आप सभी के लिए मैं ले करके आ चुका हूँ ग्रह विज्ञान विसय का एक वाइरल माडल पेपर मेरे प्यारे बच्चो यदि आप इस viral model paper के सभी प्रश्णों को तयार कर लेते हैं तो 100% की guarantee मेरी है मेरे प्यारे बच्चों की यहां से प्रश्ण आपकी board परिच्छा 2025 में जरूर छपेंगी और इस viral model paper के मैं यहां पर सभी प्रश्णों का उत्तर लेकर के आ चुका हूँ आ paper छपेगा आपकी board परिच्छा 2025 में तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान दें 823 ID code का यह viral model paper है चलिए 3 घंटे 15 मिनट का समय आपको मिलेगा board exam में paper का पूडांक रहेगा 70 अंकों का मैंने आपको बताया है कि यदि आप इस paper को तयार कर लेंगे model paper को तयार कर लेंगे तो आप 70 में 70 का score बहुत ही आसानी से कर लेंगे चलिए यहाँ पर note के अंतरगत ध्यान दें आप लोग प्रारम के 15 मिनट आपको मिलेंगे प्रशन पत्र पढ़ने के लिए जैसा कि निर्धारित किया गया है UP board के द्वारा और निर्देश है यहाँ पर सभी प् खंड है खंड आ तथा खंड बा पेपर दो खंडों में विभाजित रहेगा खंड आ में और खंड बा में अब क्या करना है आपको आगे निर्देश है यहाँ पर खंड आ में एक अंक्य के 20 वहुविकलपी प्रशन है जिनके उत्तर आपको ओयमार उत्तर पत्रक पर चिन् बोड एक्जाम ने और जो 20 प्रशनाएंगे चाहे ग्रह विज्ञान के हो या किसी भी विषय के हो उन सभी प्रशनों का एंसर आपको यहाँ पर भरना होगा जिस विषय का पेपर होगा उस विषय की ओयमार में आपको भरना है जैसे हिंदी का पेपर है तो हिंदी वाले ञाब दो किसी दिन आपको मिलेगी प्रते एक दिन आपको मिलेगी जब आप पेपर देने जाओंगे और 20 प्रशनों का एंसर आपको मिले यहाँ पर लिखा है खंड आए बाद प्रते प्रशन का निर्देश भढ़कर ही केवल प्रदत वयमार उतर-पत्रक परushy UMR उत्तर पत्रक पर ही आपको चिन्नित करना है UMR उत्तर पत्रक पर उत्तर देने के पहचात उसे नहीं काटें तथा इरेजर अथ्वा वाइटनर का प्रियोग ना करें अब यहाँ पर आप लोग समझेगा थोड़ी सी मेरी बात को यहाँ पर पहला प्रश्ण है और इसके चार विकल्प दिए गए हैं अब आपने यहाँ पर ए वाला गोला काला कर दिया जबकि सही था यहाँ पर सी वाला अब ना तो आप इसे काट सकते हैं और ना ही इसमें वाइटनल लगा सकते हैं और ना ही रेजर से साप कर सकते हैं कु खंड बा में 50 संख्य के वर्डनात्मग प्रश्ण हैं, मेरे प्यारे बच्चों खंड बा में सभी प्रश्णों के उत्तर एक साथ ही आपको करना होगा, प्रथम प्रश्ण से आरंभ कीजिएगा और अंतिम प्रश्ण तक करते जाईएगा, जिस प्रश्ण का उत्तर आपको नहीं पता है, उस पर आप समय नश्ट ना कीजिएगा, तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों खंड आ यानि पार्ट ए, निर्देश है यहाँ पर, प्रश्ण संख्या एक से बीस बहुविकल्पी प्रश्ण हैं, प्रतेक के चार-चार बैकल्पिक उत्तर दिये गए हैं, उन क्योंकि यही प्रश्ण आपकी बोड परिच्चा 2025 में आएंगे ही आएंगे, पहला प्रश्ण है, बजट की मूलभूत आवशक्ताएं क्या हैं, तो यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा, भोजन, आवास, वस्त्र, यहाँ पर D वाला अप्सन सही होगा, यह सभी, चलिए अगला प्रश्ण है किसी सुभ आउसर पर दिया जाने वाला चेक, कौन सा चेक कहलाता है, मेरे प्यारे बच्चों जो चेक किसी सुभ आउसर पर दिया जाता है, उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं उपहार चेक, यहाँ पर D वाला अप्सन सही हो जाएगा, अब यहाँ पर म में यहां पर है इसमें भी डी आपसन सही है तो दूसरे प्रशन के आगे यहां पर डी वाला गोला आप काला कर देंगे और इसी तरह से आपको प्रशन संख्या एक से प्रशन संख्या 20 तक के प्रशनों के गूले काले करने हैं और जो भी गोला आपने काला किया है नीचे गोला काला किया तो आप यहां पड़ी भरेंगी जो भी गोला आप उपर काला करेंगे इसी तरह से आपको यहां पर दर्सा देना है प्रशन संख्या एक से प्रशन संख्या 20 तक चलिए अगला प्रशन है मेरे प्यारे बच्चो अगला प्रशन है मेरे प्यारे बच्चो एक क चावल का मूले क्या होगा बिल्कुल आसान सा सवाल है मेरे प्यारे बच्चो चार और साथ का क्या हम कर देंगे गुड़ा कर देंगे इस तरह से आप गुड़ा कर दें कितना आ जाएगा चार यहाँ पर जो है चार सूनी का सूनी हो जाएगा और चार चंक्या हो जाएगा च यहाँ पर 24 हो जाएगा 240 होगा राइट एंसर अगला प्रशन है यह च्टू वो रासानिक योगिक है तो यह च्टू वो किसका रासानिक योगिक है यहाँ है जल का यानि जल का रासानिक सोतर क्या है यह च्टू वो है अगला प्रशन मेरे प्यारे बचो हैजा किसके द्वारा फैलता है तो हैजा रोग जो होता है यह दूसित जल के द्वारा फैलता है डिवाला अप्सन सही होगा चलिए मेरे प्यारे बचो यहां पर आप सभी लोग ध्यान देंगे प्रशन अगला है परिया वरण दिवस किस दिन मनाया जाता है तो प्रतेक वर्स पांच जून को डिवालाप्षन सही होगा प्रतेक वर्स पांच जून को परिया वरण दिवस मनाया जाता है अगला प्रश्ण ATS injection बचाओ करता है तो ATS injection क्या बचाओ करता है किस से बचाओ करता है टिटनेस से यहाँ पर सही होगा प्रशन यहां पर अगला है मेरे प्यारे बचो विटामिन C का उत्तम स्रोत क्या है तो विटामिन C का उत्तम स्रोत है आवला यहां पर B वाला अप्षन सही हो जाएगा अगला प्रशन है मेरे प्यारे बचो बजट में आएदे का दिवरण कितनी अवधिका होता है तो बजट में आएदे का विवरण होता है एक माह का यहाँ पर एवाला अप्शंद क्या हो जाएगा राइट एंसर हो जाएगा चलिए मेरे प्यारे बचो अगला प्रस्ण है एक अनिवार यातायात संकेत किस आकरती का होता है तो यहाँ पर राइट एंसर क्या होगा कि एक अनिवार यातायात का संकेत जो होता है वह होता है ब्रती आकरती का प्रश्न अगला है मेरे प्यारे बच्चो बिशु सवचाले दिवस की सितिति को मनाया जाता है इसका राइट एंसर क्या होगा प्रतेक वर्स उन्नीस नवंबर को बिशु सवचाले दिवस के रूप में मनाया जाता है कब उन्नीस नवंबर को चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्ण है BCG का T का किस रोग की रोग थाम के लिए लगाया जाता है तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दें इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा बीवाला अप्शन सही हो जाएगा तप एदिक अर्थात TB या 6 रोग भी आप कह सकते हैं कि रोग थाम के लिए BCG का T का लगाया जाता है अगला प्रश्ण है है जा किस जीवाण के द्वारा फैलता है तो है जा मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर सीवाला अप्शन सही होगा दीब्रियो कालेरा नामक जीवाण के द्वारा है जा रोग फैलता है प्रश्ण अगला है मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर प्रदूसर से बच्चने के लिए किस प्रकार का इंधन उत्तम होता है तो हमें एद प्रदूसर से बच्चना है तो सबसे अच्छा इंधन कौन सा होगा यहाँ पर बीवाला अप्चन सही होगा गैस डेंगू रोग फैलता है तो डेंगू रोग मेरे प्यारे बच्चो फैलता है मच्छर के काटने से बीवाला अप्षन सही हो जाएगा चलिए अगला प्रशन है वस्त्र काटने से पहले कपड़े पर किससे निसान लगाना चाहिए तो वस्त्र काटने से पहले कपड़े पर मिलिटन चौक से निसान लगाना चाहिए क्योंकि ये जो है आसानी से साफ भी हो जाती है अगला प्रश्ण है मेरे प्यारे बच्चो भोजन पकाने में किसका प्रियोग हानिकारक होता है यदि हम भोजन पका रहे हैं और प्रियोग कर रहे हैं किसका जो कि हानिकारक होगा मेरे प्यारे बच्चो भोजन पकाने में यदि हम सोडा का प्रियोग करते हैं तो हमारे लिए हानिकारक होगा रोगी का भोजन होना चाहिए अगला प्रश्ण है तो रोगी का भोजन मेरे प्यारे बच्चों होना चाहिए सुपाच ऐसा भोजन होना चाहिए जिसे वह आसानी से पचा सकी उसका सरीर आसानी से उस भोजन को पचा सकी प्रश्नगला है मोच आने पर निम्नमे से किसका प्रियोग करते हैं तो यदि किसी को मोच आ जाती है या आपको या किसी को भी मोच आती है तो किसका प्रियोग करेंगे दिये गए विकल्पों में से C वाला आपसन सही होगा आयोडेक्स का मानों सरीर में फेफडों की संख्या कितनी होती है सबसे इंपोर्टेंट और सबसे सरल प्रशने इसका एंसर तो आम लोग भी दे सकते हैं यहाँ पर राईट एंसर होगा दिवाला आपसन दो होते हैं बानों के सरीर में कितने फेफड़े होते हैं दो फेफड़े होते हैं अब बारी आती है खंड बाके प्रश्णों की वर बढ़ने की तो यहां पर निर्देश आप लोग जरूर पढ़ लेना प्रश्ण संख्या 21 से 26 अतिलग उत्री हैं प्रतेख प्रश्ण का उत्तर अधिक् 25 सब्दों में लिखना है और प्रतेख प्रश्ण है कितने नंबर का दो नंबर का तो प्रतेख प्रश्ण का उत्तर भी मैं आपको बताता चलूंगा जैसे कि पहला important प्रश्ण है मेरे प्यारे बच्चो जल की उप्योगिता लिखिए तो यहां पर प्रश्णोंतर संख्या इस तरह से डाला जाता है अब यहां पर उत्तर क्या हो जाएगा कि जल सरीर निर्माड वा अस्थित्त बनाए रखने अस्थित्त बनाए रखने पाचन क्रिया सारीरिक विकारों को निस्कासित करने और मेरे प्यारे बच्चो सारीरिक तापमान समान बनाए रखने रक्त को तरल बनाए रखने के लिए अतिरिक्त दैनिक कारियों एवं सामुदाइक कारियों में जल उप्योगी है ये हो गया इसका उत्तर चलिए दूसरा प्रश्ण यहाँ पर देखने से पहले यहाँ पर अत्वा आप लोग घ्यान देए प्रश्ण संख्या 22 है धोनी प्रदूसर के बदार्थ रेडियो टीबी कैसेट आदी अगला प्रश्ण मेरे प्यारे बच्चों है वेरी वेरी इंपोर्टन्ट है एक मीटर कपडे का दाम 56 रुपे है तो डेड़ मीटर कपडे का दाम बताईए तो एक मीटर कपडे का दाम क्या है 56 रुपे चलिए इसको हल करते हैं त तो डेड़ मीटर कपड़े का मूल क्या होगा 56 गुड़े 1.5 यानी 84 रुपया हो जाएगा चलिए ये हो गया इसका राइट एंसर अगला प्रशन मेरे प्यारे बच्चों है भोजन बिसाक्त क्यों हो जाता है तो इसका उत्तर आप लोग यहां पर ध्यान दें और एक बार से तरह से धुआधार तैयारी कराओंगा 2025 बोड एकजाम की मेरे प्यारे बच्चों यहां पर भोजन क्यों विसाक्त हो जाता है चलिए इसका उत्तर आप लोग देख लीजिए भोजन के अंदर उपस्थित ऐसे पदार्थ जो व्यक्त के सरीर में जाने के बाद विसैला प्र भोजन क्या हो जाता है विसाक्त हो जाता है चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्निहां पर है कह रहा है कि सिलाई किट की उप्यूगता लिखिए तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों सिलाई किट में सिलाई एवं कटाई के सभी आवशक रूप से उपलब्द हो जाते हैं, यहां पर रूप होगा, आप लोग ध्यान दें, थोड़ा मिश्प्रिंट है, चलिए एकला प्रश्न मेरे प्यारे बचो है, प्रश्न कह रहा है यहां पर, कि ड्राप्टिंग का महत्व बताईए, तो ड्राप्टिंग का क्या महत्व है, मे अब इसका उत्तर क्या है कि ड्राप्टिंग का आसे है वस्त्र सिलने से पहले उसका खाका वस्त्र पर बना लेना ऐसा कर लेने से वस्त्र सही नाप के अनुसार बनते हैं तथा पहनने वाले के सरीर पर सोभित होता है तो मेरे प्यारे बच्चो आपने देखा ड्राप्टिंग का आसे क्या है वस्त्र सिलने से पहले उसका खाका वस्त्र पर बना लेना ऐसा कर लेने से वस्त्र सही नाप के अनुसार बनता है तथा पहनने वाले के सरीर पर सोभित होता है चलिए अगला प्रशन है मेरे प्यारे बचो यहाँ पर आप सभी लोग देखेंगे प्रशन संख्या 27 है जोकी लगोत्री प्रशन आएगा प्रतेक प्रशन होगा चार अंकका यहाँ पर निर्देज है प्रशन संख्या 27 से 31 तक लगोत्री हैं इनके उतर अधिकतम आपको 50 दो के अंतरगत देना है तो चलिए मेरे प्यारे बचो पहला प्रश्निहाँ पर है जीवन भीमा कराने से क्या लाब हैं तो इसका उतर क्या होगा प्रश्न उतर संख्या 27 इस तरह से हेडिंग डाली जाएगी आप लोग डाल दीजेगा और इसके बाद मेरे प्यारे बचो यह अच्छी योजना है इसमें प्रीमियम के रूप में मासिक त्रैमासिक छमाही अत्वा वार्सिक आधार पर निश्चित धनरासी जमा की जाती है पालसी की अवधि समाप्त होने के बाद एक निश्चित समय में जमा धनरासी पर निश्चित लाभांस तथा बोनस की धनरासी प्राप्त होती है यदि किसी पालसी धारक की बीच में म्रत्यु हो जाती है तो उसके उत्राधिकारी को पालसी की वह पूरी रकम मिल जाती है जो की पालसी धारक को पालसी पूरी होने पर दी जाती है जीवन बीमा करवाने या जीवन बीमा योजना परिवार को आर्थिक बच्छड देने की एकुत्तम योजना है। चलिए मेरे प्यारे बच्छो यहाँ पर आप देखेंगे प्रश्ण संख्या 27 के बाद 28 है अथवा वाला जो है इसका एंसर आप लोग यहाँ पर ध्यान दें। दूसरा लाब है वन परियावरण को नियंतरित रखते हैं। तीसरा लाब है मेरे प्यारे बच्छो वनो से हमें आक्सीजन प्राप्त होती है जो मनुस के लिए अनिवार है। और यहाँ पर अगला कारण है वनो के होने से म्रदा का परदन नहीं होता है। यहाँ पर यानि पांचुआ लाब है वनो के द्वारा वनो के होने से वर्सा अच्छी होती है और सूखे की संभावना कम होती है। वनो से हमें फल एवं अनेक प्रकार की जड़ी बूटिया प्राप्त होती हैं। चलिए मेरे प्यारे बच्छो अगला प्रश्निहा पर प्रश्न संख्या 28 है। पेचिस और अतिसार में क्या अंतर है यह सभी प्रश्न आप लोग रट लीजिएगा। तो चलिए इसका उत्तर क्या होगा मेरे प्यारे बच्छो पेचिस और अतिसार में अंतर। सामानित अतिसार कारण अपच होता है यानि अतिसार का कारण क्या होता है अपच होता है। इससे भिन्न पेचिस की उत्पत्ती का मुख्यकारण कुछ जीवाणों का संक्रमण होता है। कभी कभी पेचिस में सौच के माध्यम से आउ सिलेस्मा तथा रक्त स्तराव भी हो जाता है। जहां तक अतिसार का प्रश्ण है उसमें इस प्रकार के कोई लच्छड प्रकट नहीं होते और अतिसार की दसा में प्रत्य प्राया बच्चों को अधिक संख्या में तथा पतले दस्त होते हैं जिससे बच्चा प्राया कमजोर होने लगता है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न यहांपर आप लोग ध्यान देए, प्रश्न संख्या यहांपर 28 का अथवा है, बचट का क्या अर्थ है? पारिवारिक बचट बनाने के चार लाव लिखे, तो यहांपर आप लोग ध्यान दे learn 28 का अथवा क्या हो जाएगा? चाहिए तो यहां पर प्रशन संख्या फंप tips का उत्तर होगा भोजन पकाने से पहले हमें देखना चाहिए कि जिस बर्तन में भोजन पकाया जाना है वह अच्छी तरह साफ है या नहीं अगर किसी प्रकार की गंदगी उस बर्तन में लगी हुई हो तो अच्छी तरह साफ कर लेना चाहिए भोजन पकाते समय यह ध्यान रखना जरूरी है कि भोजन आवशक्ता से अधिक ना गल जाए क्योंकि भोजन पकाते समय अगर अधिक गल जाता है तो उसके पोशक तत्तुनश्ट हो जाते हैं और इसी प्रकार भोजन परोस्ते समय हमारे साथ एवं बरतन अच् प्रश्ण है यहां पर प्रश्ण संख्या वंथिस का थवा है। कह रहा है सिलाई किट की क्या उप्योगिता है। इसमें रखी जाने वाली पाँच वस्तुओं के नाम लिखी। तो चलिए इसका उत्तर क्या होगा। सिलाई किट की उप्योगिता क्या है प्रश्नोतर संख्या वंतिस अथवा सिलाई किट बनाने से सिलाई कटाई के समस्त उपकरण एक स्थान पर सुरच्छित हो जाते हैं जिससे यह सावान रूप से गायब नहीं होते तथा वशक्ता पढ़ने पर किसी भी उपकरण को तुर जिसे इंच टेप भी कहते हैं कैची, मिल्टन चॉक, धागी और पिने अगला प्रश्न मेरे प्यारे बच्छो प्रश्न संख्या 30 है अस्थी भंग किसे कहते हैं इसके विभिन प्रकार लिखिए तो अस्थी भंग किसे कहते हैं यहाँ पर राइट एंसर क्या होगा मेरे प अस्थी भंग कहलाता है अस्थी भंग के प्रकार कौन कौन से हैं यानि कितने प्रकार से हड़ी तूट सकती है पहला है साधारण तूट अस्थी तूट कर अपने अस्थान पर रहती है मां स्पेसियों पर बाहर से सूजना जाती है मां स्पेसियों के तंतुओं को कोई आप लोग ध्यान दें एक सिरा यानि बाहर की ओर तवचा फाड़ कर आ जाता है इस प्रकार के भंग को रक्त बहता है यानि इस प्रकार के भंग में क्या होता है रक्त बहता रहता है अगला है पेचीदा अस्थी भंग जब अस्थी तूट कर सरीर के किसी कोमल अंग में धस पहुचाती है तो उसे क्या करना होता है जटिल भंग कहते हैं यानि उसे जटिल भंग कहते हैं जैसे पसली तूट कर फेफडो या मासय को नुकसान पहुचाती है अगला प्रशन है मेरे प्यारे बच्चो आप लोग ध्यान दें यहां पर प्रशन उतर संख्या 30 का अथवा यानि प्रशन संख्या 30 का अथवा रोगी को भोजन देते समय किन बातों का ध्यान में रखना है यानि किन बातों को ध्यान में रखना है तो यहां पर उतर क्या अहार को चबाने में असमर्थ होता है, अथ्वा सामान आहार ग्रहन करते ही उसका जी मिचलाने लगता है, तथा उल्टी हो जाती है, पाचन क्रिया के अस्तविस्त हो जाने पर दसा में भी रोगी को सामान आहार नहीं दिया जा सकता इन अवस्थाओं में बेक्ति को आहार समंधी अवस्थाओं की पूर्ती के लिए उसे तरल आहार दिया जाता है तरल आहार में ठोस या अर्ध ठोस खाद सामगरी को समलित नहीं किया जाता जब आहार में खाद सामगरी मुख्यरोब से तरल या द्रव अवस्था में होती है तरल आहार रोगी सरलता से ग्रहन कर लेता है तथा इसका पाचन भी सरल होता है और आगे आप देखेंगे रोगी की अवस्था के अनुसार आहार की तरलता को निर्धारित किया जा सकता है कुछ अवस्थाओं में रोगी को पूड तरल आहार ही दिया जाता है पूड तरल आहार के मुख्य उद्दे से हैं निम्बू का पानी मास का पानी जव का पानी इन में से कुछ गाढ़े तरल आहार के उदारण हैं जैसे की चाय दूध फलो का रस बहुत पतली दाल तथा धुली हुई सबजी का सूप अगला प्रशन मेरे प्यारे बचो आप लोग ध्यान दें यहां पर अस्तिभंग किसे कहते हैं इसके विभिन प्रकार लिखे तो इसको आप लोग ध्यान दें ताप क्रम चाट यहां पर थोड़ा सा मिस्प्रिंट हो गया है प्रशन थोड़ा सा मिस्प्रिंट हुआ है आप तो आप कर दोग जो है मैनेज़ कर लीजेगा चलिये अगला प्रशन यहां पर आप लोग ध्यान दिजेगा प्रशन संख्या यहां पर है अगला प्रशन है मेरे प्यारे बचो यहाँ पर अस्तिभंग किसे कहते हैं इसके कितने प्रकार हैं इसको मैंने बता दिया है और यह प्रशन भी बता दिया है प्रशन संख्या यहाँ पर 31 है तापकरम चार्ट बनाना क्यों आवस्थक है तो इसका उत्तर क्या होगा आप लोग ध्यान दें तापकरम का चार्ट बनाने से चिकत्सक को रोगी के रोग की स्थिती की समुचित जानकारी प्राप्त हो जाती है चार्ट को देख कर ग्यात हो जाता है कि रोगी का तापकरम घटता बढ़ता है या इस्थिर रहता है इस ज प्रश्न संख्या यहां पर 30 के बाद 31 का अथवा है क्रतिम सोसन किसे कहते हैं रोगी को क्रतिम सोसन कब और कितने प्रकार से दी जाती है तो यहां पर इसका उत्तर आप लोग भ्यान दें क्रतिम सोसन क्या है किसी कारण वस यदि फेफडों में स्वच एवं ताजा वायू का आना जाना कम हो जाए या बंद हो जाए तो दम घुटने की स्थिती आजाती है या आज सकती है ऐसे में सरीर की कोशिकाओं को आकसीजन की आवशकता की पूर्ती ना हो पाने के कारण व्यक्त की म्रत्यू तक हो सकती है और इस इस्थिती में दुर्गटना ग्रस्त व्यक्त के फेफडों में किसी करतिम विध द्वारा स्वच तथा ताजी आकसीजन क्या की जाती है ताजी आकसीजन युक्त वायू को भरा जाना ही क्या कहलाता है इस प्रकार कहा जा सकता है कि किसी अन व्यक्त के प्रयासो द्वारा दुर्गटना ग्रस्त व्यक्त की स्वचन क्रिया को चलाना ही क्या है क्रतिम स्वचन क्रिया है देखती अथवा चिकितसक की इच्छा एवं प्रयासों पर निर्भर करता है कभी कभी कृतिम स्वसन के अभाव में बेक्तिकी मृत्तिव हो सकती है कृतिम स्वसन की तीन विधियां है कौन-कौन सी सिल्वेश्टर विधी, सेफर्स विधी और लाबोड विधे तो मेरे प्यारे बचों यहाँ पर आपने देखा सभी लगुत्री प्रशनों का एंसर अब बारी आती है यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजेगा इस तरह के प्रशनाएंगे दीर गुत्री प्रशन, निर्देश है, प्रशन संख्या 32 से 34 तक दीर गुत्री है प्रशन संख्या 32 वा 33 के विकल्प दिये गए हैं, प्रतेक प्रशन के एक ही विकल्प का उत्तर लिखना है प्रतेक प्रशन के उत्तर 100 सब्दों के अंतरगत लिखना है यहाँ पर आप देखेंगे सबसे important प्रशन है, पहला यहाँ पर यानि 32 उहाँ प्रशन है इस्पंज से आप क्या समझते हैं, इस्पंज कराने की विधियों का वर्डन कीजी अत्वा में प्रशन है, यहाँ पर मेरे प्यारे बचो परिया वरड प्रदूसर का क्या तात्पर है प्रदूसर के कारण जन जीवन पर पढ़ने वाले प्रभावों का वलन कीजी प्रशन गला है मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर भोजन को पका कर खाना क्यों आवशक है और अत्वा में प्रशन यहाँ पर आप लोग तयार कर लेना है पर हेपटाइटिस रोग की कारण लच्चड एवन बचाओ की उपाई लिखी प्रतेक प्रशन आएगा छे नंबर का मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर प्रशन संख्या 34 है स्वसन क्रिया क्यों आवशक है फेफडों में रग्त के सुधी करण की प्रक्रिया समझाईए तो इसी तरह के प्रशनाने हैं 2025 वोट परिच्चा में यहीं से प्रशन छपेंगी आप लोग वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना चैनल पर यह दिया आप नए हैं तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लीजेगा जैहिंद